अगर इस देश में मैक्सिमम पॉपुलेशन है तो किसकी है? हिंदुओं की है। और अगर बेरोजगारी सबसे ज्यादा है तो सबसे ज्यादा नुकसान किसका है? हिंदुओं का है। अगर महंगाई ज्यादा है तो किसका सबसे ज्यादा नुकसान है? हिंदुओं का है। और आप देश के अंदर झूठे नैरेटिव क्रिएट कर करके कर करके पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था हम बन गए, एक सौ बयालीसवें नंबर पे हैं आप पर कैपिटा इनकम में।
अगर भ्रष्टाचार की बात हो रही है और aam aadmi party पर सबसे बड़ा जो लांछन लगा हुआ है लिकर स्कैम, उसके बारे में थोड़ा डिटेल में बात करते हैं।
दस में से आठ में केजरीवाल का नाम नहीं लेते, अंतिम दो स्टेटमेंट में केजरीवाल का नाम लेते हैं और बेल मिल जाती है।
और आप कह रहे हो material evidence as far as Arvind Kejriwal कुछ भी नहीं है एक्सेप्ट वर्बल।
कुछ भी नहीं है बर्बल के अलावा, फिर रिपीट कर रहा हूं, कुछ भी नहीं है बर्बल के अलावा।
Raghav Chadha party के साथ हैं, बहादुर रहेंगे, क्योंकि खबरें जो चल रही हैं ना, हेडलाइंस जो चल रही हैं, वो तो यही कहती हैं कि अभी बहुत सारे लोग लुकआउट पे हैं।
दिल्ली के अंदर हमारा कोई भी विधायक या मिनिस्टर या पार्षद ये सोचता है कि आज वो बीजेपी में चला जाएगा, दोबारा जीवन में कभी वो चुनाव नहीं जीत सकता। इसको कहीं कागज पे हो तो लिख लीजिए आप। ED के छापे पड़ रहे हैं, बीजेपी को चंदा जा रहा है। CBI के छापे पड़ रहे हैं, बीजेपी को चंदा जा रहा है। तीन लाख आठ हजार करोड़ रुपए अलग-अलग कंपनियों को ठेके दिए गए और उनसे इलेक्टोरल बॉन्ड के नाम पे चंदा लिया गया। ये क्या है? और दुनिया का कोई मुल्क नफरत की बुनियाद पे आगे बढ़ा ही नहीं, ये कागज पे लिख के मैं दे सकता हूं।
डेमोक्रेसी और डिक्टेटरशिप के बारे में आजकल काफी बातें हो रही हैं कि 2024 की इलेक्शन डेमोक्रेसी होगी या डिक्टेटरशिप। इसके बारे में बात करने के लिए शायद एक जो पर्सनैलिटी है, एक जो पॉलिटिशियन है, वो हमारे साथ है। Sanjay Singh ji, many thanks for joining us here on Deshbhakt
नमस्कार, आपके दर्शकों को नमस्कार।
और thank you for taking time out. मैं जानता हूं कि अभी आप काफी बिजी हो, aam aadmi party की जो सिचुएशन है, जो सरकार की जो सिचुएशन है और जो कार्रवाई है, सब कुछ चल रहा है। लेकिन मैंने कहा कि आपसे थोड़ा सा टाइम लेकर थोड़ा सा डिटेल में मैं डिस्कस करना चाहूंगा। और हमने जब ये अपने, जो अपने कम्युनिटी है, जब सवाल मैंने उनके लिए open किए कल रात को ही, और इतने सारे सवाल आए हैं, और वो सवाल ED के बारे में भी हैं, ये सवाल आपके जेल टाइम के बारे में भी है। लेकिन मैं शुरुआत शायद सबसे पहले करना चाहूंगा aam aadmi party के मौजूदा हालात से, क्योंकि इसमें तो अब कोई दो राहें नहीं है कि जिस तरीके से टीएमसी के साथ हो चुका है, जिस तरीके से शिवसेना के साथ हो चुका है, एक open अटेम्प्ट है अभी aam aadmi party को ब्रेक करने का। Sanjay Singh जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि वो जो अटेम्प्ट है वो अभी कितना सक्सेसफुल हो रहा है aam aadmi party को तोड़ने का, मोराल डाउन करने का।
देखिए, पहले दिन से हम लोग ये बात कह रहे हैं कि दरअसल इनका मकसद किसी घोटाले पे कार्रवाई करना नहीं है।
ये शराब घोटाला जो तथाकथित शराब घोटाला है, अब तो इसका सच सामने आ गया कि शराब घोटाला तो बीजेपी ने किया है। जो शराब घोटाले का किंगपिन था शरद रेड्डी, उससे तो 55 करोड़ रुपए की रिश्वत बीजेपी ने ली है। ये तो इलेक्टोरल बॉन्ड के खुलने से पता चल गया। तो ये पूरा केस क्यों बनाया गया?
हम्म।
पार्टी के लोगों को तोड़ने के लिए, पार्टी को खत्म करने के लिए, और उनका जो अंतिम उद्देश्य था कि केजरीवाल को गिरफ्तार करके जेल में डालो, वो काम उन्होंने कर लिया। और उसके ठीक बाद वही पैटर्न जो इन्होंने महाराष्ट्र में अपनाया, सबकी फाइलें तैयार कर ली और पार्टी तोड़ दी शिवसेना को। इसी तरीके से इन्होंने दिल्ली में कोशिश की, बहुत सारे विधायकों पे अलग-अलग टाइम पे मुकदमे किए, उसमें सफल नहीं हो पाए, कोर्ट से वो सारे लोग बरी हुए। अब इन्होंने एक शराब घोटाला करके पहले एजुकेशन मिनिस्टर को, फिर एक और मामला करके हेल्थ मिनिस्टर को, फिर एक माम, उसी में एक मामला बना के हमारे खिलाफ हमको अरेस्ट किया, फिर arvind kejriwal को अरेस्ट कर लिया। और देखिए अरेस्ट करने के तुरंत बाद क्या किया इन्होंने, इनकम टैक्स का छापा 24 घंटे तक गुलाब सिंह यादव के घर पड़ा, कैलाश गहलोत को बुला लिया, आतिशी और सौरभ भारद्वाज के खिलाफ खबरें चलाना शुरू कर दिया कि इनसे पूछताछ हो सकती है, इनको नोटिस मिल सकती है।
हम्म।
राजकुमार आनंद जिसके घर पे 23 घंटे ईडी का छापा पड़ा था, जिससे कह रहे थे हवाला कारोबार किया है और चाइना के साथ इसकी कोई डील है और पता नहीं क्या क्या उस समय कहानियां बता रहे थे ईडी वाले भी और बीजेपी वाले भी, उसको अपनी पार्टी में मिला लिया। तो एक संकट का दौर है, मुश्किल दौर है, ये बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैं बार-बार इस बात को कहता हूँ कि बहादुर की पहचान संकट में ही होती है, वरना तो सारे लोग भाषण वीर बनते हैं, बड़ी-बड़ी बातें करते हैं।
हम्म।
ये जो दौर है इसमें कौन पार्टी के साथ खड़ा रहेगा वो महत्वपूर्ण है। और इतिहास आपको दो रूप में याद करता है, या तो बहादुर के रूप में या कायर के रूप में, और दोनों चीज आपके हाथ में होती हैं। आप क्या चाहते हो कि आपको कैसे याद किया जाए इस सिचुएशन में?
raghav chadha party, raghav chadha party के साथ हैं, बहादुर रहेंगे, क्योंकि खबरें जो चल रही हैं ना, हेडलाइंस जो चल रही हैं, वो तो यही कहती हैं कि अभी बहुत सारे लोग लुकआउट पे हैं। हरभजन सिंह की अगर आप बात कर लीजिए, एमपी हैं, चुने गए हैं, पार्टी ने कोई ना कोई दायित्व दिया होगा, लेकिन वो बात नहीं करते।
मैं किसी का पर्टिकुलर नाम नहीं लूंगा, मैं एक बात कहता हूं कि सबके अपने हाथ में है ये बात कि वो ऐसे मुश्किल के दौर में जब हमारे पार्टी का मुखिया, पार्टी का सबसे बड़ा नेता, दिल्ली के 3 बार के निर्वाचित मुख्यमंत्री को जेल में डाल दिया गया है, हमारी क्या भूमिका है ये समय तय करेगा।
हम्म।
और इसलिए सबको ज़रूरत है एक साथ मिल के रहने की।
मैं किसी पे पर्टिकुलर बात नहीं करूं।
कुछ महीने पहले bhakt banerjee आपसे मिलने आया था, तब भी bhakt banerjee ने आपसे कहा था आप आ जाओ इस साइड पे। इस बार जब आप जेल से छूटे तो सबसे पहले कमेंट हमारे सोशल मीडिया पर भी हमें दिखा, जेल से छूटे हैं, क्यों छूटे हैं?
<laughs>
क्योंकि भाजपा जा रहे हैं।
हाँ ठीक है,
ये बात मेरे ख्याल से आपने भी सुनी होगी।
ठीक है।
तो इस पर आपको क्या लगता है कि आज के डेट
तो रात में ग्यारह बजे के बाद क्या बोला bhakt banerjee को?
हम्म, जब आपका स्पीच हुआ,
जो जो भक्तों ने आपसे ये बात कही, उन भक्तों ने bhakt banerjee को दस ग्यारह बजे रात के बाद क्या बोला ये तो बताइए।
हम्म,
या आठ बजे मैं जब जेल के बाहर आ गया उस समय क्या बोला? तो देखिए, बीजेपी और आरएसएस जो इनकी मूल संस्था है, इनका काम क्या होता है? भ्रम फैलाओ, कंफ्यूजन क्रिएट करो, पार्टियां तोड़ो। तो वो सारी चीज़ों पे मैंने तीन घंटे के अंदर विराम लगा दिया और तब से लगातार जो इनकी सच्चाई है वो लोगों के सामने बोल रहा हूं।
बट कोशिश तो हुई होगी आप पर भी।
हमारे ऊपर ज़्यादा कोशिश करते नहीं है लोग, क्योंकि जानते हैं कि उसी भाषा में इनको जवाब मिल जाएगा, तो इसलिए वो निरर्थक प्रयास जिसको कहते हैं वो क्यों करेंगे।
हम्म, तो इससे आगे कि मैं बाकी चीजों पर पढ़ूं, आप
मुझे तो सस्पेंड करके रखा हुआ है।
हम्म,
मणिपुर का इशू उठाया था मैंने पिछली बार जब पार्लियामेंट चल रही थी पिछले सेशन में, और जब मैं उस समय दो हज़ार अट्ठारह से चौबीस तक का एमपी था उस उस टाइम में, और वो सस्पेंशन अभी कंटिन्यू है, नेक्स्ट टर्म आ गया।
इससे पहले कि मैं दूसरी चीजों पर जाऊं, तो आपका अभी का क्या मानना है, ये सबसे कठिन परीक्षा है aam aadmi party के लिए टिल डेट? और, और दूसरी बात कि अब इसके बाद भी क्या और लोग जाएंगे या आप अब कॉन्फिडेंट हो कि जो अब हैं वो हैं?
बिल्कुल। देखिए, दो चीज मैं बहुत क्लियर करना चाहूंगा। दिल्ली के अंदर हमारा कोई भी विधायक या मिनिस्टर या पार्षद ये सोचता है कि आज वो बीजेपी में चला जाएगा, दोबारा जीवन में कभी वो चुनाव नहीं जीत सकता। इसको कहीं कागज पे हो तो लिख लीजिए आप।
हम्म,
मैं ये पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कह रहा हूं, ये दिल्ली की जनता के ऊपर भरोसे के साथ मैं ये बात बोल रहा हूं। इसको कहीं कागज पे लिख लीजिए। अगर कोई भी पार्टी को इस वक्त में छोड़ के बीजेपी में जाएगा वो कभी पार्षद नहीं बन सकता, विधायक सांसद तो बहुत दूर की बात है, नहीं बन सकता। क्योंकि लोग arvind kejriwal के लिए, arvind kejriwal के मॉडल के लिए, aam aadmi party के कामों के लिए वोट देते हैं। और अगर आप उनके साथ सोचते हैं कि हम धोखा करेंगे और फिर उसके बाद हम बीजेपी में जाके वहां चुनाव जीत जाएंगे, ऐसा होने वाला नहीं है।
हम्म,
विधानसभा चुनाव होगा, आप देखिएगा क्या हालत होगी।
ठीक,
लोकसभा का चुनाव ये अरेस्ट इन्होंने की है, इसका परिणाम आप देखिएगा क्या होगा। लोगों में सहानुभूति है arvind kejriwal के लिए। आप, आपने गलत किया, एक आदमी की उसका क्या गुनाह है? एक बेस्ट एजुकेशन मॉडल देना, हेल्थ मॉडल देना, फ्री बस की यात्रा करना, बुजुर्गों की तीर्थ यात्रा कराना, फ्री बिजली फ्री पानी देना, ये उसका गुनाह है। आप सबको चुन चुन के चुन चुन के अंदर डाल रहे हैं जेल में, और इससे सोचते हैं कि आपकी पार्टी का ग्राफ बढ़ जाएगा, कतई नहीं होने वाला। और आप देखिएगा कि इस बार लोकसभा के अंदर भी कांग्रेस और aam aadmi party जो मिलकर चुनाव लड़ रही है और जो इन्होंने अरेस्ट की है, इसका नुकसान उठाना पड़ेगा बीजेपी को।
हम्म। तो एक तरफ ये बात है जो aam aadmi party कह रही है कि अरेस्ट किया है, नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा, दूसरी तरफ आप, आपने ही आज ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बात भी बताई कि किस तरीके से उनका मनोबल तोड़ने की कोशिश की जा रही है जेल में, उनकी पत्नी को उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा है। तो इसके पीछे गेम प्लान क्या है कि वो वहां से जेल से अपना कारोबार, अपना पूरा बिजनेस ना चलाएं, इंस्ट्रक्शंस ना पास ऑन करें, इसीलिए एक विंडो के थ्रू देखने को मिल रहा है। What is what is the game?
भाई आप, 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 आप ये सोचिए ना आकाश जी, इसी जेल के अंदर तो सुब्रतो राय सहारा थे, थे ना? हजारों करोड़ का आरोप उनके ऊपर लगा था कि उन्होंने इन्वेस्टर्स के पैसे नहीं दिए, यही तो आरोप था उनके ऊपर।
हम्म।
उनको मीटिंग्स की इजाज़त थी, फ़ोन था उनके पास, इंटरनेट था उनके पास, गाड़ियां जाती थी अंदर उनसे, उनके लिए स्पेशल ऑफिस बनाया गया था। चंद्रा ब्रदर्स का नाम आपने सुना होगा, उनको मीटिंग्स की इजाज़त थी, वहाँ पे उनको ऑफिस का पूरा सेटअप मिला हुआ था। और arvind kejriwal जो तीन, तीन बार के चुने हुए मुख्यमंत्री हैं, उनकी आप मीटिंग एक अमानवीय तरीके से करा रहे हैं। जेड प्लस सिक्योरिटी कवर जिसको आदमी को है, पंजाब के मुख्यमंत्री हैं, उनको आप कह रहे हैं कि जाके जंगले में मुलाकात करो। क्यों भाई? आपने किस एक चीफ मिनिस्टर का नाम बताइए जिसने तिहाड़ जेल में मुलाकात की और वो उसी सिस्टम से मिला है जैसे भगवंत मान को मिलाया जा रहा है? आप बताइए ना। इस जेल के अंदर बहुत सा, सारे खूंखार अपराधी हैं जिनकी मुलाकात बैरक में होती है, पता कर लीजिएगा। मैं तो रहा हूं जेल में, मैं बता सकता हूं आपको। तो ये मनोबल तोड़ने की कोशिश नहीं है तो और क्या है? आप ह्यूमिलिएट कर रहे हैं जानबूझ के। तो प्रधानमंत्री जी या अमित शाह जी को ये बताना चाहिए कि भाई कोई सिर पैर नहीं है जिस मुकदमे का, सिर्फ चुनाव से दूर रखने के लिए आपने arvind kejriwal को अरेस्ट करके डाल दिया, सिर्फ चुनाव से दूर रखने के लिए हेमंत सोरेन को दूर कर दिया, आपने जेल में डाल दिया, सिसोदिया जेल में, सत्येंद्र जैन जेल में, मैं जेल में था।
अब मंडे, मंडे को सुप्रीम कोर्ट फिर से सुनवाई करने वाली है, एक बार आशा की किरण फिर से जगी, लेकिन अगर फिर से बेल ना मिले तो फिर aam aadmi party आगे कैसे कार्यक्रम चलाएगा?
ठीक है, ठीक है। देखो आप आकाश, आकाश, हाँ ठीक है, ठीक है।
अगर गेम भी है मान लिया, कैसे होगा?
आप पीएमएलए की जटिलताओं को तो जानते होंगे, कितना मुश्किल कानून बनाया, ट्विंस कंडीशन इसमें रख दी, इसमें 2018 में ऐसा बदलाव कर दिया कि इसमें बेल पाना ही मुश्किल हो जाता है। बेल नहीं मिली इसका मतलब कि वो आरोपी सिद्ध हो गए, ये नहीं है।
आरोपी सिद्ध नहीं हुए, उनके दोष सिद्ध नहीं हुए, बेल नहीं मिल रही। 80% है अंडर ट्रायल जेलों में, आपको पता है ना, 10 साल से अंडर ट्रायल है, 5 साल से अंडर ट्रायल है, 12-12 साल से अंडर ट्रायल है, उनको बेल नहीं मिल रही। हमारा इश्यू ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है, एक तो ये कि पॉलिटिशियन होने की वजह से, और दूसरा ये कि न्यायिक प्रक्रियाओं में कई बार लेट हो जाता है। इसका मतलब ये नहीं, भाई साई बाबा का केस देखिए ना, एक व्यक्ति 90% हैंडीकैप, आपने 10 साल उसकी ज़िंदगी का बर्बाद कर दिया और बाद में कह दिया वो निर्दोष है।
श्योर।
तो 10 साल जो उस आदमी का गया उसके लिए जवाबदेह कौन है? कोई है जवाबदेह? कल को manish sisodiya जी निर्दोष होकर निकलेंगे, सत्येंद्र जैन निर्दोष होकर निकलेंगे, केजरीवाल साहब निर्दोष होकर निकलेंगे, या 6 महीने बाद मैं निकला। ये जो समय गया इसका ज-, इसकी जवाबदेही कौन तय करेगा? कौन है इसके लिए जिम्मेदार?
उस, उस,
मोदी जी आके बताएंगे सामने, अमित शाह जी बताएंगे?
उसका जवाब, उसका जवाब तो कोई नहीं देगा, लेकिन रेप्यूटेशनल डैमेज हुआ है कि नहीं संजय जी? aam aadmi पार्टी जो कि भ्रष्टाचार, एंटी भ्रष्टाचार पार्टी थी,
कतई नहीं हुआ, कतई नहीं हुआ, कतई नहीं हुआ। इसलिए मैं कह रहा हूं कि जब पूरे देश के सामने ये बात आ गई कि भाई एक आदमी 10 नवंबर को अरेस्ट हो रहा है, 15 नवंबर को बीजेपी को चंदा दे रहा है 5 करोड़ रुपए और अपनी रिहाई तक 55 करोड़ रुपए दे रहा है, तो शराब घोटाले का मनी ट्रेल तो साफ तौर पे पकड़ में आ रहा है ना। और आप एक चीज बताइए, 55 करोड़ रुपए बीजेपी के खाते में चला गया, प्रधानमंत्री जी को पता नहीं चला, नड्डा साहब को पता नहीं चला, अमित शाह जी को पता नहीं चला। एक किंग पिन जो शराब घोटाले का है, जिसको खुद ईडी ने कहा किंग पिन है, उसने 55 करोड़ रुपए दे दिया और किसी को पता ही नहीं चला।
तो कहेंगे अनोनिमस है ना, इलेक्टोरल बॉन्ड तो अनोनिमस है, उनको नहीं पता चला किसने दिया।
अच्छा, इस पे आप भी भरोसा कर रहे हो?
मैं कह रहा हूं।
मैं एक चीज, अरे अजीब बात है, तो उसके खाते क्यों नहीं सीज हुए? ईडी के अरेस्ट में था ना वो, जुडिशियल कस्टडी में था ना, उसके खाते क्यों नहीं अटैच किए?
करेक्ट। हम्म।
खातों को क्यों नहीं सीज किया गया? इसका तो जवाब देंगे आप। ईडी वालों से पूछिए, बताइए, बीजेपी वालों को पूछिए उनसे कि भाई एक आदमी जो किंग पिन है, जिसको खुद ईडी कह रही है किंग पिन है, पूरी बीजेपी कह रही है वो किंग पिन है, शरद रेड्डी, वो आदमी जेल में रहते हुए, जुडिशियल कस्टडी में रहते हुए मनी ट्रांसफर कैसे कर रहा है?
तो आप हम्म। मैं आप, मैं पूरी, मैं ईडी और पूरी इस केस पर आ रहा हूं, लेकिन उस
और शरद रेड्डी को भी छोड़ दीजिए, अगर ईडी के छापे पड़ रहे हैं बीजेपी को चंदा जा रहा है, CBI के छापे पड़ रहे हैं बीजेपी को चंदा जा रहा है, इसके तो एक नहीं अनेक उदाहरण मिल चुके हैं अब इलेक्टोरल बॉन्ड में। तो बीजेपी कैसे भ्रष्टाचार के खिलाफ बोल सकती है? आज चंदा दिया कल ठेका मिला, आज चंदा दिया कल ठेका मिला, इसकी पूरी क्विड प्रो को मिल जा रहा है। 3,08,000 करोड़ रुपए अलग-अलग कंपनियों को ठेके दिए गए और उनसे इलेक्टोरल बॉन्ड के नाम पे चंदा लिया गया। ये क्या है?
आपने देखा कोई ED CBI की कार्रवाई?
ये
तो इसका मतलब ये तो आपने सेलेक्टिव तरीके से तय कर लिया कि जिस केस में ना तो डेड बॉडी मिल रही है, ना हथियार मिल रहा है कि हत्या कैसे हुई, वहां तो आपने हत्यारे तय कर दिए, ये भी हत्यारा, वो भी हत्यारा, वो भी हत्यारा।
हम्म।
और जिस केस में साफ साफ मनी ट्रेल मिल रहा है, साफ साफ क्विड प्रो को दिख रहा है, साफ साफ करप्शन दिख रहा है कि बीजेपी ने भ्रष्टाचार किया है, उस पर आप कोई कार्रवाई नहीं करते। इन्होंने पंद्रह लाख करोड़ रुपए पूंजीपतियों का माफ कर दिया, रामचरितमानस का श्लोक पढ़ के माफ कर दिया। आप बताइए ना मुझे, साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए सेटलमेंट के जरिए, हेयर कट के जरिए माफ कर दिया पूंजीपतियों का।
संजय जी, मैं मैं ये सारी बातें,
ये इन्होंने चौपाई पढ़ के माफ कर दिया रामचरितमानस की।
संजय जी ये सारी बातें अगर मैं मान लूं, उसके बाद भी the fact remains कि ये इन लोग कह रहे हैं, लोगों को ये बताया जा रहा है कि ये पॉलिटिक्स है, this is all part of politics, ये राजनीति है, हम राजनीति कह रहे हैं 400 पार करेंगे।
कैसे करेंगे? तो 200 पार क्यों नहीं किया बंगाल में, 45 पार क्यों नहीं किया दिल्ली में, 21 पार क्यों नहीं किया मिजोरम में, 75 पार क्यों नहीं किया हरियाणा में? कितने पार गिनाऊं आपको, कितने पार गिनाऊं, कितने पार गिनाऊं?
आपको लगता है कि नहीं है वो?
130 पार क्यों नहीं किया कर्नाटका में? अभी 15 इलेक्शन हुए हैं 2010 से 14 से लेके 2024 तक, 15, और हर जगह पे 121 पार क्यों नहीं किया उड़ीसा में पिछली बार 2019 में?
हम्म।
तो ये मैंने आपको कहा ना, भ्रम फैलाने की महारत हासिल है बीजेपी को, झूठ फैलाने की महारत हासिल है बीजेपी को। हिटलर का एक प्रचार सचिव था गोएबल्स, वो था, कहता था कि भाई एक झूठ को 100 बार बोलो तो वो सच हो जाएगा।
हम्म।
उसी सिद्धांत पे बीजेपी चलती है। इन्होंने एक बार पूरे देश में फैलाया गणेश जी दूध पी रहे हैं, गणेश जी दूध पी रहे हैं। अच्छे अच्छे लोग गणेश जी को दूध पिलाने पहुंच गए पूरी दुनिया में। हमारे बगल में एक सेठ जी थे, उन्होंने कहा दूध नहीं पिया, तो कहने लगे पाप किए होगे सेठ जी इसीलिए नहीं पिया। बोले नहीं नहीं पिया तो, लेकिन थोड़ा थोड़ा पिया। तो आपको इतना आतंकित कर दिया गया है झूठ फैला फैला के। 400 पार कहां से आ रहे? जिसका 400 पार आ रहा होता है आकाश, वो ऐसे काम करता है क्या?
हम्म।
किसी राजनेता को आज तक आपने हिस्ट्री में सुना है जो कॉन्फिडेंट हो अपनी जीत के प्रति और वो ऐसे चीफ मिनिस्टर्स को, एक ट्राइबल लीडर को गिरफ्तार किया झारखंड में और एक दिल्ली के मुख्यमंत्री को, लोकप्रिय मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया, अब सी, अब देश की सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी का खाता सीज कर दिया। देखा है कभी आपने?
आपको क्या लगता है कि
क्या हुआ अभी छत्तीसगढ़ के केस में? उड़ा दिया सुप्रीम कोर्ट ने।
नहीं नहीं, बात कोर्ट बाद में क्या कहेगी वो तो भीमा कोरेगांव में भी हमें बहुत कुछ दिख रहा है। बात यह है कि आप इसको लड़ोगे कैसे जब एक तरफ जुडिशरी पर जिस तरीके का प्रेशर दिख रहा है कि केस की सुनवाई नहीं हो रही है, बेल नहीं मिल रहा है, दूसरी तरफ मीडिया, गौरबेल की बात आपने कही बिल्कुल सही बात है, लेकिन मीडिया तो उसी तरीके से काम कर रही है ना आज, और लोग को भ्रमित करना वो तो कर ही रही है, तो उसको काउंटर कैसे करोगे आप?
देखिए, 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 नहीं, उनके पास तंत्र ज़्यादा है, मैं मानता हूँ।
आप सक्सेसफुल हो उसको काउंटर है, है।
तथाकथित गोदी मीडिया भी उस, उसका अपना इस्तेमाल करते हैं ये लोग। लेकिन कई बार क्या होता है कि लोग ऊबते हैं कई चीज़ से, और मुझे लगता है कि बीजेपी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की झूठ की जो पराकाष्ठा थी, जो मैक्सिमम लिमिट थी, उसको भी वो क्रॉस कर चुके हैं। तो अब लोगों को थोड़ा रियलाइज़ हो रहा है, समझ में आ रहा है कि यार हम तो महंगाई के दलदल में फंसे हुए हैं, हम तो भ्रष्टाचार के दलदल में फंसे हुए हैं, हम तो बेरोजगारी के दलदल में फंसे हुए हैं, हमें तो डंडे पड़ रहे हैं, हमें तो साढ़े सात सौ किसानों की शहादत हो जा रही है, तो बड़ी मुश्किल से काला कानून वापस होता है, एमएसपी आज तक नहीं मिलता।
2024 में समझ में आ रहा है,
तो अब ये लोगों को कहीं ना कहीं रियलाइज। और एक चीज़ आप बताइए, जब कहते हैं साहब हिंदुओं का भला कर रहे हैं, अगर इस देश में मैक्सिमम पॉपुलेशन है तो किसकी है? हिंदुओं की है।
हम्म,
और अगर बेरोजगारी सबसे ज़्यादा है तो सबसे ज़्यादा नुकसान किसका है? हिंदुओं का है। अगर इस देश में मैक्सिमम पॉपुलेशन किसकी है तो किसकी है? हिंदुओं की है।
हम्म।
अगर महंगाई ज़्यादा है तो किसका सबसे ज़्यादा नुकसान है? हिंदुओं का है। अगर किसानों की संख्या सबसे ज़्यादा है इस देश में तो हिंदुओं की है। अगर उनको एमएसपी नहीं मिल रही है तो सबसे ज़्यादा नुकसान किसका है? हिंदुओं का है। तो आप हिंदुओं के नाम पे राजनीति करके और हिंदुओं का ही सबसे ज़्यादा नुकसान कर रहे हैं, उनके बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं मिल रही है, उनको पीने का साफ पानी नहीं मिल रहा है, बिजली का इंतजाम उनके लिए नहीं हो रहा है, हेल्थ का इंतजाम उनके लिए नहीं हो रहा है, और आप देश के अंदर झूठे नैरेटिव क्रिएट कर करके कर करके पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था हम बन गए, 200 लाख करोड़ रुपए का कर्जा हिंदुस्तान के ऊपर, अब पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन गए। पर कैपिटा इनकम में कहां है आप? 142वें नंबर पे हैं आप पर कैपिटा इनकम में, यानी इस देश के प्रति व्यक्ति की आमदनी के मामले में हम 142वें नंबर पे खड़े हैं पूरे दुनिया में। आप पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाइए या तीसरी बन जाइए या पहली बन जाइए, आम आदमी को उसका क्या फायदा हो रहा है? बयासी करोड़ लोगों को तो आप पांच किलो राशन पे कह रहे हैं जिंदा रहो भाई, खुश रहो, नारे लगाते रहो। तो ये सबसे बड़ा सवाल है। नौजवान को कहते हो अग्निवीर लेके चार साल जाओ, माइनस चालीस डिग्री टेम्परेचर में देश की सेवा करो, और आपका बेटा वो जो है बीसीसीआई का चेयरमैन बन के घूमेगा।
तो ये क्या है?
सारी ये सारी जो बातें आप बता रहे हो इसमें कोई डिबेट नहीं है, लेकिन ये बातें क्या ग्राउंड तक गई हैं संजय जी?
अब जा रहे, हाँ अब जा रही हैं, मैं आपको ये कह रहा हूं, और इसीलिए घबराकर वो ये सारी कार्रवाई कर रहे हैं प्रधानमंत्री जी। अगर वो 400 पार होते तो ये कभी नहीं करते।
चलिए, आप नहीं जा रहे हो बीजेपी, आप कह रहे हो दिल्ली में भी कोई जाएगा तो वो भी हारेगा। कार्डर की क्या सिचुएशन है?
कार्डर मजबूती से खड़ा हुआ है, कार्डर के बारे में कोई डाउट मत कीजिए। और नेताओं पे भी जो प्रेशर है उसको वो बर्दाश्त कर रहे हैं, उसका वो सामना कर रहे हैं। इक्का दुक्का ऐसे मामले मिलेंगे, मैं ये नहीं कह रहा हूं, राजकुमार आनंद एक उदाहरण हो सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम हमारी लीडरशिप तो लड़ रही है ना।
हम्म।
वो देख भी रहे हैं बाकी लोग कि यार जब केजरीवाल लड़ रहे हैं, जेल में रह रहे हैं, नहीं झुक रहे हैं इनके सामने, उनको तमाम तरीके से प्रताड़ित किया जा रहा है, फिर भी वो मजबूती से लड़ रहे हैं, टूट नहीं रहे हैं, झुक नहीं रहे हैं, तो कार्डर भी एनर्जी से, उत्साह से भरा हुआ है कि हम भी लड़ेंगे इनसे।
उनके जेल के अंदर,
विधायक और मंत्री भी उस उत्साह के साथ भरे हुए हैं। ऐसा नहीं कि सारे लोगों को आप दबा देंगे और तोड़ देंगे पार्टी को।
उनके जेल में रहने या बाहर आने का कितना बड़ा इंपैक्ट है? ये क्या क्रिटिकल फैक्टर रहेगा कि कितने दिन और वो जेल में रहते हैं और आपकी परफॉर्मेंस और आपकी पार्टी की यूनिटी कितनी सॉलिड रहती?
मंडे को सुनवाई है सुप्रीम कोर्ट की।
जी
हमें उम्मीद है कि आ, फैसला जो है वो सकारात्मक हमारे पक्ष में आना चाहिए, क्योंकि कोई मामला नहीं है जैसे मैंने आपको बताया। और अगर मान लीजिए बेल मिलने में थोड़ा समय भी लगता है, मैं मान लेता हूं, तो भी हमारी पार्टी दिन प्रतिदिन और मजबूत हो रही है, लोगों की और सहानुभूति जुट रही है, और लोग ये देख रहे हैं कि यार पूरे देश के जितने बड़े-बड़े बेईमान हैं उनको तो प्रधानमंत्री जी गले लगा रहे हैं और ऊपर से वो भ्रष्टाचार के खिलाफ भी बोल रहे हैं। ये मुझे बड़ी अजीब बात लगती है प्रधानमंत्री जी के बारे में कि प्रधानमंत्री जी कहते हैं एक भी भ्रष्टाचारी को नहीं छोड़ूंगा, ये मोदी की गारंटी है। तो मैंने कहा ये मोदी की गारंटी है, एक भी भ्रष्टाचारी को नहीं छोड़ूंगा इस बात की गारंटी है। पूरब से लेके पश्चिम तक, उत्तर से लेके दक्षिण तक सारे भ्रष्टाचारियों को पकड़ पकड़ के बीजेपी में शामिल करूंगा, इस बात की गारंटी है। हो रहा है इस देश में सत्तर हजार करोड़ का घोटाले का आरोप, सिंचाई घोटाले का आरोप प्रधानमंत्री जी लगाते हैं अजीत पवार पे, उसको अपनी पार्टी में शामिल कर लेते हैं। छगन भुजबल पे महाराष्ट्र सदन के घोटाले का आरोप लगता है, उनको अपनी पार्टी में शामिल कर लेते हैं। हसन मुशरिफ पे चीनी मिल के घोटाले का आरोप लगता है, उनको अपनी पार्टी में शामिल कर लेते हैं। नारायण राणे पे जमीन घोटाले का मामला लगता है, अशोक चौहान पे आदर्श सोसाइटी का मामला होता है, प्रफुल्ल पटेल पे मामले होते हैं, सब बीजेपी में चले आते हैं। जनार्दन रेड्डी, हिमंत बिस्वा सरमा, मुकुल राय, शुभेंदु अधिकारी, येदियुरप्पा, कितने नाम आपको गिनाऊं।
ठीक है,
भ्रष्टाचारियों को तो गले लगा रहे हैं मोदी जी। और आपने देखा होगा 25 बड़े ऐसे भ्रष्टाचारी जिनको बीजेपी ने अपने साथ मिलाया और उसके बाद उनके केसेस या तो क्लोज कर दिए गए और या वो शिथिल कर दिए गए।
चलिए,
यानी कई बार छगन भुजबल का इशू तो सामने ही है, कह दिया साहब फाइल ही नहीं मिल रही।
अब वो वॉशिंग मशीन कितना लोगों को दिखता है और सफेदी कितनी दिखती है वो तो वो तो चार जून को मालूम चल जाएगा। लेकिन अब अगर भ्रष्टाचार की बात हो रही है और aam aadmi party पर सबसे बड़ा जो लांछन लगा हुआ है लिकर स्कैम, उसके बारे में थोड़ा डिटेल में बात करते हैं क्योंकि मेरे ख्याल से बहुत सारे लोगों को समझ में भी नहीं आता है, तो उसको ब्रेक डाउन करने की थोड़ी कोशिश करते हैं। हमने भी लिकर पॉलिसी पर एपिसोड बनाया था और मेरा जो मानना था उस एपिसोड में भी जो हमने बताया था कि हाँ, जहां तक लिकर पॉलिसी और उसको इंप्लीमेंटेशन की बात है उसमें कुछ खामियां जरूर थीं और इसीलिए आपने उसको वापस भी लिया। तो पहले तो शुरुआत करते हैं कि वो लिकर पॉलिसी था क्या, वो कंट्रोवर्शियल क्यों था जिससे ये स्रोत पैदा होता है, पहले तो उसके बारे में थोड़ा बात।
देखिए, पहली चीज तो ये कि वही लिकर पॉलिसी पंजाब में लागू है, वहां पे रेवेन्यू हमारा बढ़ा है। आप पता कर लीजिए ना, दिल्ली में वो पॉलिसी फेल क्यों हुई। दिल्ली के अंदर पहली बात तो ये जो फैलाते हैं भाजपा वाले, गली गली में ठेके खुल गए, गली गली में ठेके खुल गए। जितने ठेके पुरानी पॉलिसी में थे उतने ही ठेके नई पॉलिसी में स्वीकृत किए गए।
स्कूल के पास ठेके खुल गए, ये भी बात है।
सुन तो लीजिए आप पहली बात, पहले भी कहाँ कहाँ ठेके थे वो भी उठा के देखिए, और हमने कहाँ कहाँ के ठेके बंद कराए वो भी उठा के देखिए। जहाँ जैसे कंप्लेंट मिली वो ठेके हमने बंद भी कराए। फिर इन्होंने फैलाया कि साहब एक के बदले दो, एक के बदले दो चलाया। वो हम हमारे हाथ में नहीं था, और जिसने एक के बदले दो जिस वेंडर ने किया उसके खिलाफ तो हमने लिख के दिया है। ये कभी बताया आपको भाजपा वालों ने कि भाई हमारी गवर्नमेंट ने लिख के दिया कि ये यहाँ पे दिल्ली में नहीं चलेगा, हमने लिख के दिया। उसके बाद इन्होंने जितने स्वीकृत ठेके थे, क्योंकि लैंड हमारे पास नहीं, एरिया हम डिसाइड कर नहीं सकते, तो इन्होंने उन एरियाज के अंदर उनके ठेके नहीं खुलने दिए, जिससे हमारा रेवेन्यू लॉस हुआ और हमने पॉलिसी को वापस लिया। तो ये कुल मिला के ये जो फैलाया जाता है कि भाई खामियां थी इसलिए नहीं, वही पॉलिसी पंजाब के अंदर सक्सेसफुल है क्योंकि वहाँ लैंड हमारे पास है, लॉ एंड ऑर्डर हमारे पास है। दिल्ली के अंदर ये जो पॉलिसी है, इस पॉलिसी के अंदर इन्होंने जितने स्वीकृत ठेके थे वो भी नहीं खुलने दिए। और स्वीकृत ठेके का मतलब सेम पॉलिसी है।
एंड पंजाब में सेम पॉलिसी चल रहा है, ठीक है, ओके। अब
अब आ जाइए, इन्होंने मामला क्या बनाया है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है और आपके दर्शकों को एक एक करके जानना जरूरी है। भाई ये केस चल रहा है कि मजाक चल रहा है? देश की प्राइम इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी दो साल से जांच कर रही है, दो साल से, और ट्रायल नहीं शुरू हुआ अभी तक। कितने साल आप जांच करना चाहते हैं और कितने साल तक जांच चलेगी? कितने साल तक जांच चलेगी?
चार जून।
चार चार जून भी तो आप जल्दबाजी कर रहे हैं, चार जून बहुत जल्दबाजी कर रहे हैं। ये केस को पहले समझ लीजिए। ED के पास एक सौ बासठ गवाह हैं, 162। CBI के पास 294 गवाह हैं, दो सौ चौरानवे। ED CBI मिलाकर कुल चार सौ छप्पन गवाह हैं, 456।
ओके,
पचास हजार पन्नों की चार्जशीट अब तक दाखिल किया है दोनों ने मिलकर, और बीस हजार पन्ने अनरिलाइड अपॉन डॉक्यूमेंट में हैं। ये पता है किसी को? जो बीजेपी वाले बोलने आते हैं चैनल पे, ये पता है कि बीस हजार पन्ने छिपा के रखे हुए हैं ED ने? बीस हजार पन्ने, यानी ऐसा डॉक्यूमेंट जो उन्होंने रिकॉर्ड पे नहीं लगाया। क्यों नहीं लगाया भाई? सेक्शन 50 पीएमएलए में जो बयान दर्ज होता है, आप कहते हैं साहब ये बयान अगर आपने झूठा दिया तो आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। किसी से भी पूछताछ करते हैं, मैं तो अपने केस के बारे में नहीं बोल बोल सकता, आप किसी से भी पूछताछ करते हैं तो आप पूछिएगा उनसे कि भाई आपसे क्या बताते हैं वो पहले सबसे पहले बताते हैं कि देखो भाई सेक्शन 50 पीएमएलए में हम आपका बयान ले रहे हैं और अगर आपने झूठा बयान दिया तो आपके खिलाफ कार्रवाई होगी।
ठीक है।
अब आप समझ लीजिए केजरीवाल पे क्या मामला है। चार सौ छप्पन में कुल मिला के चार गवाहों ने केजरीवाल का नाम लिया। चलिए साहब, इन चार गवाहों ने नाम लिया, अब किस किस परिस्थिति में नाम लिया यह आपके दर्शकों को जानना जरूरी है। नंबर एक आते हैं मंगुंटा रेड्डी, नंबर दो है राघव रेड्डी, नंबर तीन है शरद रेड्डी, नंबर चार है सी अरविंद। मंगुंटा रेड्डी के घर पे 16 सितंबर 2022 को छापा पड़ता है, रेड पड़ती है ED की। 10 फरवरी 2023 को राघव रेड्डी उसके बेटे को अरेस्ट कर लिया जाता है। 16 जुलाई को केजरीवाल का नाम लेते हैं बाप बेटे, और 18 जुलाई को उसकी बेल हो जाती है राघव रेड्डी की। और 10 स्टेटमेंट देते हैं दोनों बाप बेटे मिलके, 10 स्टेटमेंट, 10 में से 8 में केजरीवाल का नाम नहीं लेते।
हम्म।
10 में से 8 में केजरीवाल का नाम नहीं लेते, अंतिम दो स्टेटमेंट में केजरीवाल का नाम लेते हैं और बेल मिल जाती है। तो ये क्या है? ये इन्वेस्टिगेशन है इनकी। अब आ जाइए शरद रेड्डी पे। और वो मंगुंटा रेड्डी कौन है? जो टीडीपी से अभी एमपी का चुनाव लड़ रहा है, मोदी जी की फोटो लगा के वोट मांग रहा है, जिसके घर पे शराब घोटाले के कारण कार्रवाई हुई थी, वो आज की तारीख में जाके पता कर लीजिए, मोदी जी की फोटो लगा के वोट मांग रहा है वो।
अब आ जाइए शरद रेड्डी, 9 नवंबर 2022 को उसके घर पे छापा पड़ता है, 10 नवंबर 2022 को उसकी अरेस्ट होती है, 15 नवंबर 2022 को 5 करोड़ रुपए की पहली रिश्वत नजराना पेशगी बीजेपी को देता है और अपनी रिहाई तक वो 55 करोड़ रुपए देता है, 55 करोड़ रुपए देता है।
हम्म।
तो इसमें तो मनी ट्रेल साफ तौर पे दिख रहा है। 25 अप्रैल को उसकी बेल हो जाती है। 25 अप्रैल के बयान के पहले 12 स्टेटमेंट देता है शरद रेड्डी, 10 में केजरीवाल जी का नाम नहीं, वो 10 ED छिपा लेती है, अनरिलाइड अपॉन डॉक्यूमेंट, और 2 में केजरीवाल का नाम है, उसको रिकॉर्ड पे लाती है। सी अरविंद चौथे बयान, सी अरविंद कहते हैं हमने manish sisodiya को arvind kejriwal के घर पे कोई डॉक्यूमेंट दिया।
हम्म।
अब कोई अंतर्यामी है arvind kejriwal जी की क्या डॉक, और एक सेक्रेटरी अपने मिनिस्टर को डॉक्यूमेंट नहीं देगा, क्या देगा? उसमें कहां करप्शन एस्टेब्लिश हो जाता है? कोई मनी ट्रेल नहीं मिला, एक रुपए केजरीवाल के घर नहीं मिले, एक रुपए manish sisodiya के घर नहीं मिले, कोई पैसा बरामद नहीं हुआ, हवा हवाई केस चले जा रहा है।
संजय जी, आपकी सारी बातें मैं समझता हूं, मैं मानता हूं, लेकिन the fact is कि कॉमन परसेप्शन में तो आदमी यही बोल रहा है कि देखो बेल नहीं मिली है, कुछ तो गड़बड़ है, शराब है सबसे पहली तो बात, और दूसरा है पैसे की बात है, और बेल नहीं मिली है।
ठीक बात है। अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि भाई दुनिया में कहां ये लिखा हुआ है कि बेल नहीं मिली इसकी वजह से दोष सिद्ध हो गया? लोअर कोर्ट के डिसीजन को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बदल देता है, यानी कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट लोअर कोर्ट के फैसले से असहमत है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के डिसीजन को हाई कोर्ट बदल देता है, यानी कि हाई कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के फैसले से असहमत है। हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट बदल देता है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के फैसले से असहमत है। दो जजों के बेंच को तीन जजों के बेंच उसके फैसले को बदल देता है, तीन जजों के फैसले को पांच जजों का बेंच सुप्रीम कोर्ट का बदल देता है, पांच जजों के फैसले को सात जजों का बेंच बदल देता है। और दिल्ली के मामले में पांच जजों के फाइव जीरो के फैसले को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बदल देते हैं, जिसमें हमें सर्विसेज का अधिकार मिलता है।
हम्म।
तो क्या आप सेलेक्टिव तरीके से कोर्ट की सराहना करेंगे और कोर्ट की तारीफ करेंगे? जो निर्णय केजरीवाल के खिलाफ आएगा उस पर भाजपा वाले लड्डू बांटेंगे, जो निर्णय बीजेपी के खिलाफ आएगा उसको पार्लियामेंट में बदल देंगे।
हम्म।
ये कैसा आपका कोर्ट का, कोर्ट के आदेश को देखने का नजरिया है? चुनाव आयोग के नियुक्ति के मामले में जो फैसला सरकार के खिलाफ आएगा, यानी उनको पसंद नहीं आएगा, उसका कानून तो पार्लियामेंट में हम बदल देंगे साहब। हिंडनबर्ग में जो मामला आएगा तो उसकी तो हम जांच नहीं कराएंगे।
तो सेलेक्टिव तरीके से आप कहेंगे काम करेंगे क्या? सुप्रीम कोर्ट इलेक्टोरल बॉन्ड पे कोई फैसला देगा तो उसकी तो आप एकदम पूरी जान लगा के उसको कोशिश करेंगे कि ये, ये फैसला रुक जाए। तो कोर्ट के प्रति क्या आस्था है आपकी?
अगर इलेक्टोरल बॉन्ड्स का खुलासा नहीं होता,
सबरीमाला में क्या बोला था अमित शाह ने, आप बताइए ना। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि आप सेलेक्टिव तरीके से कोर्ट की तारीफ करेंगे और कोर्ट के फैसले को लेके उछलेंगे, और आपके खिलाफ जब सु-, सुप्रीम कोर्ट फैसला देगा तो आप कानून बदल देंगे। ये क्या है?
अगर इलेक्टोरल बॉन्ड्स का फैसला नहीं आता सुप्रीम कोर्ट का और ये खुलासा नहीं होता, एसबीआई को बोला नहीं जाता कि सारे डिटेल्स दो, तो क्या ये जो अभी डिफेंस आप माउंट कर पा रहे हो कि यहां पेपर ट्रेल, अगर आप मनी ट्रेल देखो तो ये तो बीजेपी के तरफ जा रहा
हाँ, नहीं कर पाते, नहीं कर पाते। लेकिन अगर हो भी गया तो कार्रवाई क्या हो रही है बताइए ना। मतलब aam aadmi party के मामले में तो दारा सिंह पहलवान हो जाती है ईडी और CBI, और बीजेपी के मामले में गजनी मोड में चली जाती है। ये क्या है? ये कौन सा तरीका है?
ओके, तो
तो इसलिए बेल ना, अब मैंने आपको बताया तो 80% अंडर ट्रायल है, 80% अंडर ट्रायल है देश की जेलों में।
तो आप कह रहे हो,
और, और मेरी बात भी आप छोड़ दीजिए, भारत के मुख्य न्यायाधीश श्री चंद्रचूड़ जी ने कक्ष के सम्मेलन में जहां पे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के जजेस थे, वहां साफ तौर पे कहा bail as a rule, jail as an exception. ये जो बात है इसको ट्रायल कोर्ट्स फॉलो नहीं कर रही, जिसकी वजह से हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के ऊपर केसेस का बर्डन बढ़ रहा है। बोला ना,
बोला,
तो इसको लेटर एंड स्पिरिट में, अ, लागू करना चाहिए। ये तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बोल रहे हैं।
और आप कह रहे हो material evidence as far as Arvind Kejriwal कुछ भी नहीं है एक्सेप्ट वर्बल।
कुछ भी नहीं है बर्बल के अलावा, कुछ भी नहीं है बर्बल के अलावा।
your,
फिर रिपीट कर रहा हूं, कुछ भी नहीं है बर्बल के अलावा, जुबानी बयान के अलावा कुछ भी नहीं है। और वो भी जुबानी बयान किन परिस्थितियों में लिए मैंने खोल के आपके सामने रख दिया।
हम्म,
और ये भी पता नहीं चलता आकाश जी, जैसे आपने कहा ना कि अगर इलेक्टोरल बॉन्ड नहीं आता तो हमें मनी ट्रेल का पता नहीं चलता कि शराब घोटाला बीजेपी ने किया है। इसी तरीके से अगर इंस्पेक्शन का ऑर्डर कोर्ट ने नहीं दिया होता हमारे वकीलों को, यानी कि केजरीवाल जी के वकीलों को, तो ये पता ही नहीं चलता। वो तो कोर्ट ने ऑर्डर किया, जाओ भाई इंस्पेक्शन करो, देखो तुम्हारे खिलाफ क्या एविडेंस है।
मुझे मालूम है कि आप अपने केस के बारे में बात नहीं कर सकते हो, वो आपकी एक बेल कंडीशन है, लेकिन आप ये तो बताइए कि <clears throat> छः महीने जेल में और बाकी मनीष जी की तो बात अगर करें तो उससे भी बहुत ज़्यादा टाइम निकल चुका है जेल में, तो कितना मनोबल टूटा होगा आपका, सत्येंद्र जैन का, manish sisodiya जी का, काफी टाइम हो गया है। अगर आप वैसे, वैसे मैं भी कहता हूं अपने चैनल पर, अगर दो साल की बात करें तो एक यार्डस्टिक है कि आज के डेट का सबसे घिनौना अपराध जो हुआ है इस देश में, कसब, जिसका ट्रायल दो साल में टॉप टू बॉटम खत्म कर दिया गया था। तो मैं कह रहा हूं कि अगर कोई गिल्टी है तो पनिश करो, बिल्कुल मैं भी ये बात मानता हूं।
करो ना भाई, आप ट्रायल क्यों नहीं खत्म करते? ट्रायल आप शुरू क्यों नहीं करते? खत्म तो छोड़ दीजिए आप। आप मुझे ऐसे बताइए ना, 456 विटनेसेस के ट्रायल में उनके गवाही लेने में, उनसे क्रॉस एग्जामिनेशन करने में कितना समय लग जाएगा भाई? 20 साल। आप केस बना रहे हैं, रद्दी का टोकरी इकट्ठा कर रहे हैं, आप कर क्या रहे हैं भाई?
हम्म।
चार सीट पे चार सीट, सप्लीमेंट्री चार सीट, फिर चार सीट, फिर सप्लीमेंट्री चार सीट, ये क्या है? जस्टिस संजीव खन्ना जी ने झारखंड के एक मामले में कहा कि manish sisodiya के मामले में मैं बोल चुका हूं, अगर ट्रायल में डिले होता है तो सेक्शन 45 का रिगर काम नहीं करेगा। बोला ना, ऑब्जर्वेशन दिया उन्होंने अपना। तो
तो छह महीने
अगर उसके बावजूद आप बेल नहीं दे रहे हैं तो इसमें हमारा क्या दोष है, आप बताइए।
तो मनीष जी तो आ, दो साल रह चुके हैं, तो आपको जब
दो साल रह चुके, जो उनका जो बेल ऑर्डर उनका रिजेक्ट भी हुआ, उसमें भी ये लिखा था कि भाई तीन महीने तक अगर ट्रायल नहीं शुरू होता है और छः महीने के अंदर केस ख़त्म नहीं होता है तो आप फिर से बेल में जा सकते हैं। झारखंड के एक मामले में manish sisodiya जी का जिक्र करते हुए उसी कोर्ट ने कहा कि साहब अगर आपने ट्रायल डिले किया तो फिर 45 का रिगर काम नहीं करेगा।
आपको जब बेल मिला,
तो अब अगर बेल नहीं मिल रही है तो इसमें हमारा क्या दोष है, आप बताइए।
आपको जब बेल मिला तो आपको थोड़ा सरप्राइज लगा या आप आशा कर रहे थे कि नहीं आपको बेल मिल जाएगा, या आपको भी लग रहा था कि और भी लंबा चलेगा?
अब मैं फिर वही बात आ जाएगी, मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा अपने बारे में।
अच्छा, ठीक है।
मैं सिर्फ धन्यवाद दूंगा माननीय सर्वोच्च न्यायालय का कि उनके तीन जजों ने मुझे बेल का ऑर्डर किया मेरे पक्ष में। बस इतना ही कर सकता हूँ, इसके अलावा कुछ नहीं कहूँगा मैं।
हम ये देखते हैं कि जहां तक सारे ऑपोजिशन लीडर्स की बात हो, कहीं ना कहीं कोई ना कोई किसी के किसी कहीं करप्शन चल रहा है, कहीं वायलेंस चल रहा है, कोई किसी स्कैम में फंसा हुआ है। तो हेमंत सोरेन का अगर एग्जाम्पल लें कि arvind kejriwal और हेमंत सोरेन दोनों चीफ मिनिस्टर्स, एक रिजाइन करके जेल जाते हैं, एक बिना रिजाइन करके जेल जाते हैं।
ठीक है।
तो इस बात को लेकर काफी अभी प्रेशर बनाया जा रहा है, खासकर कि बीजेपी के हर दूसरे दिन हम देखते हैं एक स्टेटमेंट की नहीं arvind kejriwal को रिजाइन कर देना चाहिए ऑन मॉरल।
देखिए, दो तीन बड़े दो तीन बड़े अच्छे शब्द हैं भाजपाइयों के पास, मॉरल ग्राउंड, करप्शन चार्जेस। जब इस पे भाजपाई बोलते हैं तो मुझे लगता है भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलने वाला भाजपाई वैसे ही है जैसे उसामा बिन लादेन अहिंसा पे उपदेश दे रहा है।
जैसे डाकू गब्बर सिंह अहिंसा पे उपदेश दे, ऐसे ही भाजपा ही मुझे लगते हैं जब वो भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलते हैं। भाजपा बोलेगी भ्रष्टाचार के खिलाफ? जिस पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष रक्षा सौदे में रिश्वत लेते हुए कैमरे पे पकड़ा गया, उसको सजा हुई।
हम्म।
लालू का जिक्र बार बार करते हैं बीजेपी वाले, बंगारू लक्ष्मण का जिक्र नहीं करते। इसलिए तो मैंने इनकी पार्टी का नाम ही रख दिया बंगारू जनता पार्टी। आप मुझे बताइए, पंद्रह लाख करोड़ रुपए इन्होंने पूंजीपतियों का माफ किया, नोटबंदी का घोटाला इनके समय में हुआ, नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, विजय माल्या, नितिन संदेसरा, ललित मोदी हजारों करोड़ रुपए हिंदुस्तान का लेके भाग गए। बैंकों में जमा पैसा, जनता का पैसा, कोई कार्रवाई हुई? तीन लाख तिरपन हजार करोड़ रुपए इन्होंने बैंक सेटलमेंट के जरिए माफ कर दिया पूंजीपतियों का, कोई पूछने वाला है? सेंट्रलाइज्ड करप्शन है इनके यहाँ, और चुनिंदा सारे जितने देश भर के भ्रष्टाचारी थे उनको अपनी पार्टी में शामिल कर दिया। फिर वो भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलते हैं। और मॉरल ग्राउंड, कितना अच्छा शब्द आपने इस्तेमाल किया। मॉरल ग्राउंड मणिपुर के लिए नहीं है आकाश जी, जहां पे कारगिल फौजी की पत्नी को निवस्त करके घुमाया जाता है, एक साल से वहां दंगे फसाद हिंसा हो रही है, उसके लिए मॉरल ग्राउंड नहीं है। मणिपुर के मुख्यमंत्री को कंधे पे बिठा के माला पहना के घुमा रहे हैं, वहां मॉरल ग्राउंड नहीं है। अजय मिश्रा का बेटा चार किसानों को कुचल के मार देता है, वहां मॉरल ग्राउंड नहीं है, वो देश का गृह राज्य मंत्री है। किसान बेटियों को, पहलवान बेटियों को यहीं घसीट घसीट के मारा गया जंतर मंतर पे, उनको न्याय नहीं मिलेगा। तो मॉरल ग्राउंड,
संजय जी, ये सब, ये सब होने के बावजूद, ये सब होने के बावजूद परसेप्शन,
मॉरल ग्राउंड हमारे यहाँ अवधि में कहते हैं सूप बोले तो बोले, चलनियों बोले जेके बहत्तर छेद, मतलब भाजपा ही बोलेंगे मॉरल ग्राउंड और उस पे भ्रष्टाचार पे। आप मुझे बताइए, arvind kejriwal वो नेता हैं जिन्होंने अपने आईआरएस की नौकरी छोड़ के देश की सेवा का संकल्प लिया।
हम्म,
उनचास दिन की सरकार में तो किसी ने इस्तीफा नहीं मांगा था ना। और भाजपा ही कितने बड़े कलाकार हैं देखिए ड्रामेबाज, जब हमने उनचास दिन की सरकार पे सैद्धांतिक रूप से इस्तीफा दिया तो कहने लगे भगोड़ा है, भगोड़ा है, भगोड़ा। कहते थे कि नहीं कहते थे?
करेक्ट,
कहते थे कि नहीं कहते थे? अब जब हम अच्छी सरकार चलाने लगे तो कह रहे हैं इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। तो इनका मकसद कोई नैतिकता वैतिकता का नहीं है, और कम से कम भाजपाइयों से तो नैतिकता हमें बिल्कुल नहीं सीखनी है।
हम्म,
arvind kejriwal वो व्यक्ति हैं जो उनचास चपरासी की नौकरी कोई नहीं छोड़ता, उनचास दिन के मुख्यमंत्री वो भी पहली बार बने थे, उन्होंने छोड़ दिया।
ठीक है। तो ये सब देखने के बाद जब एक डिफेंस माउंट होता है, कोशिश अच्छी हुई थी, इंडिया अलायंस नाम भी बहुत अच्छा था, एक बज था, वो जो बज था इंडिया अलायंस,
आपका शायद एक सवाल रह गया जेल वाला।
मैंने, मैं, मैं यही पूछ रहा था कि वही रिजाइन की बात है और कि उनको रिजाइन करना चाहिए था कि नहीं था जेल जाने के बाद, वो एक, एक डिमांड होता है।
नहीं, आपने ये भी पूछा कि जेल में आपका मनोबल टूटने वाली बात, तो मैं वो, वो उदाहरण आपको दे देता हूं।
हाँ, वो, वो
जैसे मैं ED की कस्टडी में गया तो वहाँ जाने के बाद पत्नी को मिलने की इजाज़त होती थी शाम को आधे घंटे, और वकील साहब मिलने आते थे। तो आ, उसके बाद वाईफाई उन्होंने बताया कि भाई वो बेटी आई हुई है, बहुत रो रही थी, परेशान थी, और बेटा भी बड़ा परेशान था, ये था।
हम्म।
तो मैंने वहाँ से एक चिट्ठी लिखी अपनी बेटी को, वो पढ़ के सुनाया भी था उसने एक कार्यक्रम में। और मैंने उसको लिखा कि भाई बहादुर व्यक्ति की पहचान संकट के समय में होती है, वैसे तो सारे लोग बहादुर बनते हैं। आज जो परिस्थिति सामने आई है, देश के इतने बड़े बड़े तानाशाहों से मैं लड़ रहा हूँ, तो आप लोग मजबूत रहना। तो ये पहले दिन ही मेरे दिमाग में क्लियर हो गया था कि अब ये लड़ाई लंबी चलेगी, ये यहाँ रुकनी नहीं है। क्योंकि मैंने अडानी पे बोला पार्लियामेंट में, मैंने मोदी जी के खिलाफ नारे लगाए पार्लियामेंट के अंदर, तो मैं जानता था कि मुझे टारगेट करेंगे। मैंने यहाँ बैनर लगवा दिया था, फक्कड़ हाउस में ED का स्वागत है, आपने देखा होगा। तो आ, मुझे पता था कि ये ऐसा कर सकते हैं मेरे साथ। तो पहला काम मैंने किया कि जिन लोगों ने देश के अंदर क्रांति करते हुए या दुनिया के अंदर क्रांति करते हुए आज़ादी के आंदोलनों में हिस्सा लेते हुए लंबी जेल यात्रा काटी, उनके बारे में पढ़ा। नेल्सन मंडेला जी को पढ़ा, गांधी जी को पढ़ा, शहीद आजम भगत सिंह को पढ़ा, पढ़ा कि कैसे कैदियों के अधिकार के लिए जतिन दास जी ने तिरसठ दिन के अनशन के बाद अपनी शहादत दे दी।
हम्म।
बहुत सारी किताबें पढ़ी, जाति प्रथा पे पढ़ा डॉक्टर लोहिया को, डॉक्टर अंबेडकर को पढ़ा। तो एक कॉन्फिडेंस, पहली गिरफ्तारी गांधी जी की तो साउथ अफ्रीका में हुई थी और हाफ पैंट में रखा जाता था, अपमानित किया जाता था नेल्सन मंडेला जी को। बहुत सालों के बाद तो उनको फुल पैंट पहनने के लिए दिया गया। जेल के जिस कोठरी में उनको रखा गया था वो खड़े होते थे तो सर लगता था। और जब ये सब कुछ पढ़ा तो मुझे लगा कि उस जमाने की जेल और इस जमाने की जेल में तो ज़मीन आसमान का अंतर है। काला पानी में जो हमारे क्रांतिकारी थे, साल में एक चिट्ठी अपने परिवार को लिख पाते थे। इतनी दुश्वारियां उन्होंने झेली, इतनी तकलीफें झेली उन्होंने इस देश के लिए। तो ये देश ऐसे आज़ाद नहीं हुआ, बहुत मुश्किलों से आज़ाद हुआ। और आज की जेल और उस समय की जेल में तो ज़मीन आसमान का अंतर है। आपको कैंटीन है, वहाँ पे आपको सारे सामान मिल जाते हैं, खेलने के लिए बैडमिंटन का कोर्ट है, म्यूज़िक का रूम है, मल्टीपर्पज़ हॉल है, वॉक कर सकते हैं, खाना दो वक्त का मिल रहा है आपको।
हम्म।
वो लोहे की बेड़ियों में रखे गए शहीद आजम भगत सिंह।
तो ठीक है, हम लोग एक मौजूदा समय में एक तानाशाह सरकार से लड़ रहे हैं, तो जो कुछ भी झेलना पड़ा झेला, लेकिन हर दिन छः महीने में यही सोचता था जिस दिन बाहर निकलूंगा, जिस दिन बाहर निकलूंगा और मजबूती से चार गुना ताकत से इनके खिलाफ बोलूंगा, और वो काम मैंने आते ही शुरू कर दिया। इस बात की तसल्ली है मुझे।
वो आपका जेल के बाहर वाला स्पीच वो लिखा हुआ था पहले से?
कोई लिखा उखा नहीं था। जब मैं वहां से निकला तो मैंने जेल के गेट को देखा, आसमान को देखा, और कोई शुभचिंतक था साथ में जिसने कहा कि सर अब प्लीज़ मत बोलिएगा, शांत रहिएगा कुछ दिनों तक।
हम्म हम्म।
तो मैं जब चलते हुए आ रहा था, तीन सौ कदम लगभग सफ़र मैंने तय किया होगा वहाँ से बाहर आते हुए। तो उस दौरान मैंने तय किया कि नहीं, मुझे और मजबूती से बोलना है, वरना एक तो ये जो कि आप बता रहे थे कि झूठी खबरें इन लोगों ने चलाना शुरू कर दिया था कि क्या है बेल के पीछे का खेल और ये वो क्वेश्चन मार्क लगा के, तो पहले तो उस पर विराम लगाना था, और दूसरा ये मैसेज देना था कि हम आपकी जेल से डरे हुए नहीं हैं और ना आपके सामने झुकेंगे। तो वो हमने, कोई तैयारी नहीं थी, जो अंदर दिल से आया। आप जानते हो मैं लिख के ज़्यादा भाषण वाषण देता नहीं, जो दिमाग में आता है दिल में आता है वही बोलता हूँ।
नहीं, उसके लिए वैसे धन्यवाद, क्योंकि मैंने आजकल मैंने ट्वीट भी किया था इसके बारे में कि अभी संजय जी बहुत कम पॉलिटिशियंस हैं जो बिना लिखे बिना परखे, अच्छा क्या इंटरव्यू लोगे, अच्छा क्या सवाल पूछोगे, वो बात करने के लिए तैयार नहीं होते हैं संजय जी।
तो आपसे तो आपसे तो कहा नहीं मैंने कुछ, आप बता दो, अपने दर्शकों को बता दीजिए आप।
करेक्ट, करेक्ट।
<laughs> तो मैं तो कभी ये तय नहीं करता कि क्या पूछो क्या नहीं पूछो। जब कैमरे के सामने है तो आप आप पत्रकार हैं और मैं आपके सामने इंटरव्यू देने वाला हूँ।
लेकिन इसी से ही रिलेटेड मैं अब आता हूं। एक रही आपकी बात, एक रही aam aadmi party की बात और एक रही विपक्ष की बात। अब लास्ट में आते हैं विपक्ष पर। इंडिया अलायंस बनी, लगा कि हाँ एक यूनाइटेड फ्रंट बन रहा है। अभी हमने हाल ही में डेरेक ओब्रायन से भी बात की कि भाई हमने पूछा उनसे कि ये क्या चल रहा है आपका, आपने तो कांग्रेस के साथ नहीं किया गठबंधन, युग वहां तो आप बोल रहे हो। तो उन्होंने कहा देखिए बंगाल में तो हम ही इंडिया ब्लॉक हैं, बंगाल में तो हम ही लड़ेंगे, aam aadmi party भी अच्छी है अपनी, हम उनको समर्थन करेंगे, लेकिन बंगाल में हम अपना 42 लड़ेंगे, सब लोग अपना अपना लड़ ले। तो कहीं ना कहीं एक फ्रैगमेंटेशन होते हुए दिख रहा है। तो अभी जो ऑपोजिशन की बात है, यूनाइटेड ऑपोजिशन की बात है, आप लड़ रहे हो ठीक है गिवन, लेकिन क्या एक यूनाइटेड ऑपोजिशन, कांग्रेस अपना अपने तरीके से एक यूनाइटेड फाइट हो रहा है? क्योंकि वही मैटर करेगा ना अल्टीमेटली, 4 जून को तो वही दिखेगा ना।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। देखिए कहीं कहीं हो रहा है, कहीं कहीं नहीं भी हो रहा है, और ऐसा नहीं कि एनडीए में नहीं हुआ, एनडीए में भी ऐसा पहले हुआ है, और कि जेडीयू उनके खिलाफ लड़ी है या दूसरे भी जो उनके घटक दल हैं वो उनके खिलाफ चुनाव लड़ते हैं दूसरे राज्यों में, ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है।
ठीक है,
दूसरी बात क्या है कि जहाँ तक सवाल है इंडिया गठबंधन का, इंडिया गठबंधन बहुत कम समय में तैयार हुआ।
हम्म।
ये बहुत सारे दल जो इसमें आए, ये पहले नहीं थे कांग्रेस के साथ, ये पहले नहीं थे किसी गठबंधन के अंदर। आज सारे लोग मौके की जो परिस्थितियां हैं, जिस तरह से डेमोक्रेसी को कुचला जा रहा है, जिस तरह से कॉन्स्टिट्यूशन को तार तार किया जा रहा है, जिस तरह से चुनी हुई सरकारें, कर्नाटक हो, मध्य प्रदेश हो, उत्तराखंड हो, उत्तरांचल हो, जिस तरह से सरकारों को गिराया जा रहा है, मध्य प्रदेश हो, तो ये ये समय की मांग है कि आपको पहले तो अपनी डेमोक्रेसी को तो बचाओ, वरना तो सारा सारा विपक्षी खत्म हो जाएगा।
अगर गठबंधन पहले बन जाता, अगर गठबंधन छह महीने पहले बन जाता तो इंपैक्ट अलग पड़ता।
मुझे लगता है कि और मजबूत इंपैक्ट पड़ता और ज़्यादा, अगर ये सीट शेयरिंग जो तय करने में थोड़ा समय लग गया, ये समय अगर नहीं लगता तो शायद और इफेक्टिव तरीके से हम लोग आ, काम कर सकते थे। लेकिन मेरा फिर भी अभी भी मानना है कि इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी 2024 में, और भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से डरी हुई है, एनडीए जिस तरह से डरा हुआ है, और आज के और 15 दिन 20 दिन पहले की सिचुएशन में जो फ़र्क आ रहा है, ये फ़र्क धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। अभी लड़ाई इतनी आसान नहीं है।
संजय जी, ये तो किसी ने भी,
बीजेपी के लिए इतनी लड़ाई आसान नहीं है। सर्वेज के भी जो रिजल्ट आ रहे हैं वो पहले क्या थे और अब क्या थे, उसमें धीरे धीरे अंतर देखने को मिल रहा है।
संजय जी जिस, जिसने भी इलेक्शंस देखे हैं वो ये बात तो जानता है कि इलेक्शन जब तक खत्म नहीं होता, जिस दिन पोलिंग नहीं होती है उस दिन परिस्थिति बिल्कुल बदल सकती है। लेकिन सवाल तब भी ये है कि
बहुत सारे वोट पेंडुलम के हैं ना, अनडिसाइडेड है ना।
ठीक है, तो लेकिन जो पेंडुलम वाले हैं उनको मैसेज क्या जा रहा है इंडिया अलायंस की तरफ से? एक सिंगुलर मैसेज क्या जा रहा है?
देखिए, मैंने इसीलिए कई बार कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की बात की कि पाँच छः दस मुद्दे हमें ऐसे बताने चाहिए देश को कि भाई इन मुद्दों पे हम काम करेंगे इंडिया गठबंधन की सरकार बनने के बाद।
हम्म। कौन से मुद्दे हैं ये?
नहीं, वो बेरोजगारी से जुड़ा हुआ मुद्दा है, वो महंगाई से जुड़ा हुआ मुद्दा है, वो किसान की एमएसपी से जुड़ा हुआ मुद्दा है, वो महिलाओं की सुरक्षा से जुड़ा हुआ मुद्दा है, महिलाओं की आर्थिक स्थिति से जुड़ा हुआ मुद्दा है। तो ये सारे मुद्दों पे आ, मैंने बात भी किया है और मुझे नहीं, मैंने कहा मैं बात किया है, एक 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 कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पूरे देश के सामने आना चाहिए कि भाई ये सरकार हमारी बनने पे, इंडिया गठबंधन की सरकार बनने पे ये पाँच या दस मुद्दे हैं जिस पे हम जरूर काम करेंगे।
रेजोनेट रेजोनेट कर पाया है, लेकिन वो हुआ नहीं है
अभी अभी भी मैं तो कहता हूँ वक्त है, अभी भी वक्त है।
क्योंकि अनएम्प्लॉयमेंट, जैसे सीएसडीएस का सर्वे ही दिखाता है, अनएम्प्लॉयमेंट इतना बड़ा मुद्दा है, लेकिन वो जो एक रेजोनेंस क्रिएट करना है उसमें तो असफलता हुई है। अब वो क्यों हुई है फिर?
नहीं, ऐसा नहीं है कि असफलता हुई है, अपने अपने तरीके से लोगों ने उठाया है। अभी जैसे ये न्याय यात्रा निकली, हो सकता है उसको मीडिया में बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं मिला, लेकिन इतनी लंबी न्याय यात्रा निकली, उसमें क्या मुद्दे उठाए राहुल गांधी जी ने?
हम्म।
उसमें यही मुद्दे उठाए, महंगाई का सवाल, बेरोजगारी का सवाल, किसानी का सवाल, ओबीसी के सर्वे का सवाल। तो ये सारे सवाल लोगों के बीच में चर्चा में तो आए हैं।
हम्म।
और अगर अपनी हालात को देखते हुए, और जैसे मोदी जी ने कहा था 2014 में कि भाइयों और बहनों जब घर से निकलना तो सिलेंडर देख के जाना, अगर वास्तव में सिलेंडर देख के लोग इस बार चले गए तो क्या हालत होगी मोदी जी की?
हम्म।
अगर वो सिलेंडर देख के अपना गए तो क्या हालत होगी? अब तो अब तो कई चीज़ देख के जाना पड़ेगा, घर का घर का टमाटर देख के जाना पड़ेगा, लहसुन देख के जाना पड़ेगा, सरसों का तेल देख के जाना पड़ेगा, मोटरसाइकिल जो खड़ी होगी घर में उसको भी देख के जाना पड़ेगा, और छोटी मोटी पेट्रोल वाली कार होगी उसको भी देख के जाना पड़ेगा। तो अब तो बहुत कुछ देख के जाना पड़ेगा।
संजय जी, आपने जो इतने सारे तथ्य बताए, फैक्ट्स हैं, वो फैक्ट्स हैं, लेकिन आपको क्यों लगता है कि जब इतने सारी चीजें हैं जो फैक्ट्स हैं, वो फिर जमीनी हरकत हकीकत क्यों नहीं दिखती है? अगर उन्होंने मीडिया का इस्तेमाल किया है, अगर प्रोपेगेंडा का इस्तेमाल किया है, तो क्या विपक्ष ने वो काउंटर प्रोपेगेंडा नहीं कर पाए? एक समान, एक जमाना था जब aam aadmi party डिजिटल में एकदम तीस, एकदम एकदम कांटे की टक्कर देती थी।
अभी भी अभी भी अभी भी डिजिटल में हम उनसे आगे हैं। आपने रिपोर्टर महोदय को सुना होगा, अभी दो तीन दिन पहले उन्होंने पूरा आकलन किया है, बताया है। तो हम जहाँ हम जहाँ उनसे लड़ पा रहे हैं वहाँ हम लड़ रहे हैं, ज़मीन पे भी लड़ रहे हैं, जेल में भी जाके लड़ रहे हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी लड़ रहे हैं। अब गोदी मीडिया तो हमारे हाथ में तो है नहीं,
उतने करोड़, हजार करोड़ होंगे नहीं आपके पास, ठीक है,
तो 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 उसमें हम क्या कर सकते हैं?
बट अदरवाइज आप कह रहे हो कि हर जगह जहां आप लड़ पा रहे हो, क्योंकि मुझे दिखा जहां इंडिया अलायंस की बात है, मुझे तो दिखता है कि वो डिजिटल में कंप्लीट फेल है।
लड़ रहे हैं।
मैं आम आदमी पार्टी की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन ओवरऑल मैं अगर दूसरी पार्टीज की बात करूं,
नहीं, मैं नहीं नहीं, कांग्रेस भी अच्छे से मैसेज कर रही है अपना। देखिए क्या है कि जाहिर सी बात है जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, उसका स्पेस बड़ा है, तो अगर वहाँ वो अपने ढंग से खबरें चलवाने में सफल हैं तो उसका तो हम कुछ इलाज नहीं कर सकते ना।
हम्म, डिजिटल का स्पेस भी कोई कम नहीं है।
वहाँ जो वहाँ जो प्रवक्ता जाते हैं उनको ज़रूर समय मिलना चाहिए, विपक्ष के जो लोग जाते हैं, और आ, मतलब कोई विचारक बैठ के बन जाता है, कोई बीजेपी का प्रवक्ता है, कुछ एंकर सपोर्ट करते हैं, कोई एक आध और पत्रकार बैठ, ये जो तीन चार मिल के घेरते हैं, इसका एक बैलेंस हो और अपनी बात कहने का जो इंडिया अलायंस के लोग हैं उनको मौका मिले तो शायद बहुत सारी चीज़ें आएंगी चर्चा में।
संजय जी, वो जो एक दिल्ली मॉडल की पहले बात होती थी, एजुकेशन, हेल्थ केयर, मोहल्ला क्लिनिक्स, उसको एक तरीके से चिप ऑफ करने की कोशिश तो हुई है। अब चाहे वो लिकर स्कैम हो, एयर पोल्यूशन का भी एक है, तो वो जो दिल्ली मॉडल, आप क्या अभी लोगों के पास दिल्ली मॉडल बोल के जाओगे क्या वो इंपैक्ट?
आ ही रहे हैं, क्यों नहीं जाएंगे? दिल्ली मॉडल में क्या दाग लगाया? फ्री बिजली किस देश की सरकार ने पहले शुरू किया? केजरीवाल ने। फ्री पानी देश की किस सरकार ने शुरू किया? केजरीवाल ने। किसने शुरू किया आप बताइए ना। बस की फ्री यात्रा किस सरकार ने देश में शुरू किया? केजरीवाल ने।
फरिश्ते स्कीम, 50 लाख भी आपके इलाज में लग जाए एक्सीडेंटल केस में, दिल्ली की सरकार देती है। तो इतने बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा कराने का फैसला किसने किया ये सारे काम? और उसके बाद मुनाफे का बजट, उसके बाद पर कैपिटा इनकम में हम सबसे आगे, तो कैसे हुआ ये? तो इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि ऐसा नहीं है कि हमने कोई अपना वो मॉडल छोड़ दिया और दूसरे चीज पे हम चर्चा में चले गए, नहीं, हम तो उस पर ही वोट मांगेंगे। केजरीवाल की गिरफ्तारी उसमें एक प्लस पॉइंट इन्होंने कर दिया। अगर आप हमारी दृष्टि से देखिए तो उसमें लोगों की सहानुभूति है कि भाई एक आदमी जो दिन रात इनके लिए काम कर रहा है, जनता के लिए काम कर रहा है, उसको उठा के आपने जेल में डाल दिया।
संजय जी, फाइनली एक सवाल पूछना चाहूँगा आपसे, क्योंकि मैं aam aadmi party को काफ़ी सालों से देखता आया हूँ, कवर करता आया हूँ। एक टाइम था जब मुझे लगा था कि आप भी कहीं ना कहीं एक सेंस ऑफ कॉम्प्रोमाइज था कि भैया देखिए स्टेट हमारे चलने दीजिए, सेंटर आप चलने दीजिए, अमित शाह से मिलने की बात हो, एक कॉमराडरी बिल्ड करने की एक कोशिश हुई थी। क्या हुई थी, क्या थॉट प्रोसेस था कि अच्छा देखिए आप लड़िए, हम अपना
विकास जी पहले दिन से हमारे पीछे पड़े हुए हैं भाई। 2015 में CBI का छापा पड़ा था केजरीवाल जी के दफ्तर में, तब भी ऐसे भाजपा वाले चिल्ला चिल्ला के कह रहे थे इस्तीफा दो, इस्तीफा। क्या हुआ? आज तो 9 साल हो गया, 15 से 24 9 साल हो गया ना।
हम्म,
कोई पूछने वाला है कि जो केजरीवाल के दफ्तर पे 15 में CBI का छापा तुमने मारा था उसका क्या निकला? कुछ निकला? तो इसलिए ये जो बदनाम करना और भागना वाली जो कार्रवाई है, इसका हम डटकर मुकाबला कर रहे हैं। ये हमारे फेवर में कभी नहीं रहे, रह भी नहीं सकते, क्योंकि हम उनकी जो झूठ की दुकान है उसको बंद कराने पे लगे हुए हैं।
ठीक।
भाई हम हिंदू धर्म को वसुदेव कुटुंबकम के रूप में मानते हैं कि पूरा विश्व हमारा परिवार है। हम उस हिंदू धर्म को मानते हैं जहां पे हर पूजा के बाद प्रार्थना होती है, धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो। हम तो प्राणियों में सद्भावना और विश्व के कल्याण वाले हिंदू धर्म को मानते हैं, और ये नफरत फैलाने का काम करते हैं प्रधानमंत्री जी और उनकी पार्टी। ये बुनियादी फर्क है।
संजय जी, फाइनली जो लोग फाइन वोट करने जाएंगे, एक सेंस ऑफ डिफीट हमें दिखता है, बहुत सारे कमेंट्स आते हैं। बात पहले पहले गाली बकते थे, बोलते थे तुम लोग झूठ फैला रहे हो, अब बोलते हैं हाँ तुम ठीक बोल रहे हो, अब थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट भी हो गया, अच्छा ठीक है अब हम क्या कर सकते हैं, नोटा दबा देंगे या फिर वोट नहीं करेंगे। जो वोट करने जा रहे हैं उनसे आप क्या कहना चाहोगे?
देखिए, ऐसा है कि एक घर को जब आप खाली छोड़ देते हैं तो उसमें पहले जुआ खेलने वाले बैठते हैं, फिर इलाके के छोटे मोटे गुंडे बैठते हैं, फिर उस पर माफियाओं का कब्जा हो जाता है।
हम्म,
जिम्मेदारी उन लोगों की ज़्यादा बड़ी है जो घर को छोड़ते हैं। घर को छोड़िए नहीं, वरना चोर घुसेंगे, गुंडे घुसेंगे, माफिया घुसेंगे, आपके घर के ऊपर कब्जा करेंगे और आपको भगाएंगे। इसलिए अगर वास्तव में आपको लगता है, देखिए हम कुछ नहीं कर सकते उसमें, अगर वास्तव में लगता है कि देश में बेरोजगारी बढ़ी है तो इनके खिलाफ वोट दीजिए, प्रचार कीजिए। अगर लगता है कि नहीं सब कुछ अच्छा है तो हम कोई, हमारे पास तो उसका कोई इलाज नहीं है। अगर वाकई लगता है कि भाई हमको एमएसपी नहीं मिली, हमारी खेती बर्बाद हो रही है, हमारे संसाधन ख़त्म हो रहे हैं, हमारा जीवन यापन कैसे होगा, तो बीजेपी के खिलाफ वोट दीजिए। अगर वास्तव में लगता है कि महिलाओं की सुरक्षा खतरे में पड़ी है तो जागिए, इनके खिलाफ वोट दीजिए, बोलिए। अगर महंगाई वास्तव में आपको दिल से लगता है कि बढ़ी हुई है तो वोट दीजिए इनके खिलाफ। तो महंगाई है, बेरोजगारी है, किसानों का मुद्दा है, और दुनिया का कोई मुल्क नफरत की बुनियाद पे आगे बढ़ा ही नहीं, ये कागज पे लिख के मैं दे सकता हूं। एक उदाहरण बताइए, पाकिस्तान में तो मुसलमान मुसलमान ही हैं, फिर क्यों मस्जिद में बम फूट रहा है भाई? फिर क्यों वहां झगड़े हो रहे हैं? फिर क्यों वहां आतंकवाद फैला हुआ है? फिर क्यों वहां नेताओं को पकड़ पकड़ के जेल में डाला जा रहा है? एक दूसरे का कत्लेआम करने पे लगे हैं। बताइए ना। इराक में तो मुसलमान ही थे, अफगानिस्तान में मुसलमान ही तो हैं। हिटलर की जर्मनी को याद कर लीजिए ना, कैसे बर्बाद किया हिटलर ने जर्मनी को। तो देखिए क्या है, ये जो सांप्रदायिकता की या कट्टरपंथ की जो विचारधारा होती है, इसमें मजा तो बहुत आता है, ये मैं कह सकता हूं। जिस हिंदू का खून न खौला, खून नहीं वो पानी है, लड़ जा बेटा, चढ़ जा बेटा, इसमें मजा बहुत आएगा। लेकिन इससे आपकी आने वाली पीढ़ी को कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है, कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है। ना एजुकेशन मिलेगी, ना रोजगार मिलेगा, ना हेल्थ मिलेगी, ना आपकी ज़िंदगी में कोई सुधार होगा, ना भारत की तरक्की होगी। नफरत फैलाने वाले दुनिया में कई उदाहरण हैं इस बात के कि उन्होंने कभी मुल्क की तरक्की नहीं की। तो ये आप लोग सोचिए और उसके आधार पर जाके वोट दीजिए। अगर इस देश को वाकई आपको लगता है कि आपको झूठे नारों में फंसा के ठगा जा रहा है, तो अपने अपने घरों से निकलिए और बदलाव कीजिए, इस सरकार को हटाइए, मुद्दों पे वोट कीजिए।
Sanjay ji, many thanks for joining us here on Deshbhakt.
Thank you, thank you.
आशा करते हैं यही कि लोग वोट करें, सेंसिबली वोट करें, डेमोक्रेसी के लिए वोट करें, आ, और देखें अपनी आंखें खोलकर क्या हो रहा है। Thank you so much.